UP Polytechnic में कितने नंबर पर सरकारी कॉलेज मिलेगा? अगर आपका नंबर 100 नंबर से कम है तो क्या हो सकता है? 100 से 200 के बीच में नंबर है स्कोर तब क्या होगा? अगर 300 से अधिक है तो क्या कॉलेजेस मिलेंगे? और वैसे स्टूडेंट जो कि गर्ल्स में है या फिर जो मिनिमम क्वालिफाइंग स्कोर है वो क्या होने वाला है? पिछले साल सर क्या लखनऊ कॉलेज में किस रैंक से किस रैंक तक गवर्नमेंट कॉलेज मिला था, हर एक चीज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखेंगे, बहुत ही पावरफुल और इंफॉर्मेटिव वीडियो है आपके लिए। तो मैं बता दूं, इसमें कुछ ऐसे स्टूडेंट होंगे जो 300 से अधिक नंबर लाएंगे, तो इनको तो कॉलेज मिलना फिक्स है, इनका तय है, इनको सरकारी कॉलेज मिल जाएगा राउंड वन में। किसमें? राउंड वन में। और राउंड वन क्या होता है, टू क्या होता है, तो ये काउंसलिंग का फेज होता है। राउंड वन में जिनका 10,000 तक रैंक है वो आसानी से पा जाएंगे कॉलेज, है ना। रैंक अभी आपको पता चल लेता है जब आप एडमिट डाउनलोड करते हैं रिजल्ट, तो रिजल्ट में रैंक भी आने लगेगा, आपका स्टेट रैंक क्या है, कैटेगरी रैंक क्या है। तो रैंक अगर 10,000 तक राउंड वन में मिल जाएगा, इसमें तय है। 300 से अधिक वाले राजा आदमी हैं, इनसे मत पूछो भाई, ये आराम से जहां कहेंगे वहां मिल जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं 150, 100 से अगर आपका 150 के बीच में या 150 से अधिक है, तो इस बीच में मैं आपको बता दूं, आपको कॉलेज मिलेगा, मिल जाएगा, गारंटी नहीं रहेगा कि कौन सा मिल जाएगा। मतलब आपको ये जो कॉलेज मिलेगा राउंड है ना 3 या 4 में, है ना, राउंड 3 या 4 में मिलेगा अगर आपका नंबर 150, 100 से 200 के बीच में है। अब कैसे मिलता है ये तो पिछली बार के हिसाब से मैं आपको बताऊंगा, बट यहाँ पे चीजों को समझनी है आपको, ठीक है। अच्छा सर, एक बात और भी है हमारी कि 200 से अधिक है तो, तो 200 से 300 के बीच में है ना, तो आपको राउंड 1 में ही चांस है, राउंड 1 में ही चांस है कि आपको भी मिल जाएगा। पिछले बार UP Polytechnic में टोटल 13 राउंड की काउंसलिंग हुई थी। कितने राउंड की? टोटल 13 राउंड की काउंसलिंग हुई थी, है ना, 13 राउंड काउंसलिंग हुआ था और लास्ट लास्ट तक फिर भी सीट खाली रह गई थी। 60 नंबर 70 नंबर वाले बच्चों को भी मिला था, लेकिन ये गारंटी नहीं है कि मिल ही जाएगा, मैं पहले ही बता दूं, क्योंकि सारा कुछ आपके सोच समझदारी पे निर्भर करता है कि आप किस तरीके से कर रहे हैं चीजों को। जैसे अभी 200 से 100 से 200 के बीच में नंबर है तो राउंड 3 4 में मिल जाएगा। अगर आपका 100 से 150 के बीच में है तो थोड़ा कम चांस है, है ना, कम, थोड़ा कम कह लीजिए, है ना, कम चांस है आपको मिलने का।
और कम चांस का मतलब मैं बता दूं आपको मिल भी जाएगा, सीधे सीधे मिलेगा, लिख लो सीधे मिल जाएगा आपको, लेकिन ये राउंड 5 या 6 तक जाते जाते मिलेगा। मतलब तब तक आपको बहुत सारे बच्चों को मिल चुका होगा जिनका नंबर 100 से 150 के बीच में मिलेगा। ऐसा नहीं कि नहीं मिलेगा, मिल जाएगा। कई राउंड में काउंसलिंग होती है। अब बात होती है कुछ स्टूडेंट का नंबर 60 है, 30 नंबर है, है ना, 80 नंबर है, 90 नंबर है, इनका क्या होगा कि सर हमारा नंबर कम है। तो ऐसे स्टूडेंट का जो नंबर है, देखो 25 से अधिक नंबर है तो 25 प्लस है तो आप काउंसलिंग करा सकते हैं। क्या 25 से अधिक नंबर है तो आप काउंसलिंग करा सकते हैं। मतलब अब ये बिल्कुल भी मत कहना कि सर राउंड 1 में ही मुझे मिल जाए, पहले जिनका नंबर ज्यादा उनको मिलेगा, सीट खाली रहती है तो मिलता है, क्योंकि 150 कॉलेज है भाई यूपी में, पूरा 150 कॉलेज है। मान लो एक एक कॉलेज में दो दो तीन तीन ब्रांचेस, चार चार ब्रांचेस, पांच पांच छह छह तक है। तो कम से कम आपको अगर 3 भी रखते हो ना तो 450 चॉइस हो गए आपको। अगर जिनका 100 के अंदर है उन स्टूडेंट को मैं सजेस्ट करूंगा आप कम से कम तीन सौ से, 300 से अधिक चॉइस भरेंगे। समझ में आई बात? 300 से अधिक चॉइस। जैसे हमने कहा था ना, एक कॉलेज में आप लखनऊ चूज किए तो उसी में इलेक्ट्रिकल भी, मैकेनिकल भी, सिविल में 3 चॉइस हो गया। एक ही कॉलेज में आप एक से अधिक चॉइस लॉक कर सकते हो, ये सुविधा होती है। ठीक है, तो 300 से अधिक चॉइस करेंगे अगर आपका 100 से कम है। और यहाँ पे उन्हीं को मिलेगा जिनके अंदर समझदारी है, जो समझदारी से काउंसलिंग करेंगे। गलती करोगे तो नहीं, सही काउंसलिंग करोगे तो मिल जाएगा। अब ये कैसे पता चलेगा कि हमारी काउंसलिंग सही है या गलत है? तो इसका कोई विशेष नियम नहीं है, ये आपको खुद पे अपनी सोचबूझ से ही तय करना होता है कि हमारे नंबर के अनुसार हमने कम कॉलेज भरे हैं या ज्यादा भरे हैं। तो हमने कहा था नॉर्मली आप 300 से अधिक चॉइस भरना, सीधी बात। सभी गवर्नमेंट कॉलेज भर दो, कोई जितना भी है सब भर देना। और पिछले बार ये वाले जो स्टूडेंट थे भाई साहब, जो 300 से अधिक ना, 5-6 बच्चे ऐसे थे जिनको कॉलेज मिला ही नहीं। ना मिलने का रीजन क्या था कि ये 300 से अधिक नंबर पाए हैं, 4 कॉलेज भरेंगे, 4 चॉइस भरेंगे कि हमको तो मिल ही जाएगा, 4 तो मिला ही नहीं, तो मुंह बन जाएगा फिर। इसलिए एटीट्यूड नहीं, शांति से भाई साहब हमारा नंबर बढ़िया है, विनम्रता से एकदम तुम कम से कम 50 चॉइस भरो, हमें पता है आपको मिल जाएगा, लेकिन आप चॉइस ज्यादा भरेंगे, मिले है ना, तो रिस्क नहीं लेना, रिस्क बिल्कुल भी मत लेना, नहीं तो मामला जहां का तहां था ना फंस जाएगा। तो अधिक से अधिक चॉइस भरेंगे, और यहां तक अगर 200 तक भर देंगे, 200 तक चॉइस आप फिल करेंगे, बात समझ में आ रही है? और यहाँ पे 300 तक, कितने? 300, 300 तक चॉइस भरेंगे। अब रही बात कि सर सही काउंसलिंग कैसे गलत होगी, कैसे पता चलेगा कि पिछली बार, है ना, पिछली बार लखनऊ कॉलेज में बी बीसी कैटेगरी को, ओबीसी कैटेगरी को, एससी एसटी को, जनरल को कितने रैंक तक मिला था। तो मैं ये भी आपको बताऊंगा कि जनरल को लखनऊ में राउंड वन में किसने से कितने रैंक तक मिला था, राउंड टू में किसको मिला था, राउंड थ्री में किसको मिला था। तो ये ऑफिशियल डाटा है, ये तो आपको मैं अलग से ऑफिशियल वेबसाइट पे लेके ही जाऊंगा, वहीं से चेक कराऊंगा, इसके लिए परेशान नहीं होंगे। हमने कहा था ना, हम आपको हमें पूरी काउंसलिंग तक, जब तक आपका एडमिशन नहीं होगा तब तक हेल्प करेंगे, आपका एक भी सिंगल टॉपिक छूटने नहीं देंगे, मिस नहीं होने देंगे। जरूरी यह है कि आप अपडेटेड रहना वेबसाइट पे भी और RACEVA ACADEMY के ग्रुप में भी आपको एक्टिव रहना है कि क्या सर बता रहे हैं, क्या वेबसाइट पे आ रहा है, क्योंकि जो भी वेबसाइट पे आएंगे वो तो हम बताएंगे ही बताएंगे, और जो हमको जरूरी है वो भी बताएंगे। तो आप RACEVA ACADEMY के ग्रुप में जुड़े रहेंगे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। रही बात समझ में, अगर आपको लगता है सब कुछ आप अपडेटेड रहते हैं, सरकारी कॉलेज मिलने का एक परसेंट भी चांस है, तो रिस्क नहीं लेना, अच्छे से काउंसलिंग करना। थोड़ा बहुत कम नंबर है तो भी ज्यादा काउंसलिंग में भर लेना और टेंशन ना लो, हम खुद ही आपको काउंसलिंग करवा देंगे अगर आपको नीड होगी। मैं तो कहूंगा आप खुद से ही कर लो, क्योंकि इसमें टाइम बहुत लगता है, एक एक कॉलेज ऐड करना होता है, तीन सौ चॉइस ऐड करने में बड़ी टाइम लगेगा, है ना। तो लेकिन फिर भी कुछ स्टूडेंट को नहीं सर मेरा नंबर थोड़ा ये है या हमें आपके यहाँ सही करवाना है, तो आप अपनी काउंसलिंग के लिए हमारी टीम से कांटेक्ट करके अपना नाम नोट करवा लीजिएगा कि जब काउंसलिंग स्टार्ट होगी तो हम आपको कॉल करके खुद ही आपकी काउंसलिंग यहाँ से करवा देंगे। लेकिन ये सजेशन है कि आप खुद से कर लो, क्योंकि हमें टाइम तो लगेगा और ये सेंसिटिव मामला है, इसमें एरर लेस की जरूरत होती है ना। अब आप एक एक कॉलेज के पीडीएफ वगैरह सब कुछ दे देंगे और चाहते हैं कराना तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं इसी नंबर पे nine six two one nine four eight zero two five या फिर nine six two eight double zero four seven zero eight. आप हमें WhatsApp कर दीजिएगा या फिर कॉल कर, अगर कॉल नहीं रिसीव होता, क्योंकि इतने कॉल आते हैं हम कॉल रिसीव नहीं कर पाते हैं, तो आप लिखेंगे यूपी काउंसलिंग, है ना, यूपी काउंसलिंग लिख के मैसेज भेज देंगे। आपकी काउंसलिंग से रिलेटेड जानकारी जो भी है दे दी जाएंगी और ऑफिस टाइम में फोन करेंगे तो बात भी हो जाएगी। अपडेटेड रहेंगे, नहीं तो बहुत बड़ा मिस्टेक हो सकता है। इसलिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, बहुत सारे वीडियोस देने वाले हैं हम लोग, बहुत सारे वीडियोस आएंगे और आप क्या करेंगे, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी एक बार शेयर कर देंगे। और आपके कितने नंबर स्कोर हो रहे हैं, क्या आप तीन सौ से अधिक में हैं, सौ से दो सौ के बीच में है या फिर सौ से कम है, बिल्कुल हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं आपका स्कोर कितना हो रहा है, हम आपको जरूर हेल्प करेंगे। फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट कर लेंगे। आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए इसके लिए हमारी तरफ से अभी से ऑल the very best है।